PSSM blessings परिवार से मैं मिशा गुप्ता, डेना मरियम जी की पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra Ka Pher के ऑडियो बहत्तर में आपका स्वागत करती हूँ। सुजाता को काशनी और मेनका का घनिष्ठ संबंध याद आता है और वह अंजलि से प्रश्न करती है कि क्या प्रेमा की वह पुत्री काशनी है? अंजलि उत्तर देती हैं, बिल्कुल, वह थी। काशनी शस्त्रों के प्रयोग में इतनी निपुण हो गई थी कि वह क्षत्रियों के बीच कई बार पुनर्जन्म लेती रही और अंततः उसने एक पुरुष देह में जन्म लिया क्योंकि महिलाओं के लिए शस्त्रों में उत्कृष्टता पाना कम सामान्य हो गया था। फिर एक बार उसने विधेय जनक महाराज के राज्य के निकट एक छोटे राज्य के राजा के रूप में जन्म लिया। फिर एक मोड़ आया। यह राजा जो एक सर्वश्रेष्ठ क्षत्रिय बनना चाहता था, जनक महाराज से मिला और उनके ज्ञान से बहुत प्रभावित हुआ। उसने उनके महल में कई बार यात्रा की और वहां उसे युवा सीता के विषय में पता लगा। फिर एक दिन जनक महाराज ने उसे राजमहल में ऋषि याज्ञवल्क्य और उनकी पत्नी ऋषि मैत्रेयी के बीच एक संवाद पर आमंत्रित किया। दिव्य प्रेम पर एक संवाद। राजा उस संवाद से इतना उन्नत हुआ कि बाद में उसने आश्रम जाकर ऋषि मैत्रेयी से अनुरोध किया कि वे उसे एक छात्र के रूप में ले लें। अब मैंने तुमको पहले ही बता दिया है कि उस राजा के साथ क्या हुआ, जब मैंने तुम्हारे साथ अपना व्यक्तिगत इतिहास साझा किया। क्या तुम्हें याद है? मैंने धीरे से उत्तर दिया, हाँ, उसने आपकी गुरुजी का इतने उत्साहपूर्वक होकर पीछा किया कि आपको उस पर क्रोध आ गया और आपने उसे वही अनुभव करने का श्राप दिया जो उसकी पुत्री ने किया था, जब वह अपनी मां की हत्या की साक्षी बनी थी। लेकिन आपने मुझे यह नहीं बताया कि राजा कौन था। क्या आपने जिसे श्राप दिया वह काशनी थी? मैंने विश्वास से पूछा। मुझे भय है कि ऐसा ही है। उन्होंने धीरे से उत्तर दिया। जब राजा की पुत्री के साथ दुर्व्यवहार हुआ और पत्नी की हत्या हुई तो मैं तीन साल के एकांत और ध्यान से बाहर निकली थी। जब मुझे पता चला कि वह पीड़ा देने वाली घटना न केवल राजा के परिवार के लिए थी बल्कि पूरे राज्य के लिए भी, तो मैंने उसे दोषी ठहराया।
मुझे पुत्री के लिए अत्यंत सहानुभूति अनुभव हुई और मुझे उस राजा पर इतना क्रोध आया कि मैं अपने आप को नियंत्रित नहीं कर पाई और उसे कोसते हुए श्राप दिया कि एक दिन वह भी यह जानेगा कि अपनी माँ की हत्या का साक्षी होना कैसा होता है, जब उसका कारण भी वही हो। तुमने देखा कि वह माँ अपनी बेटी की रक्षा करने का प्रयास करते करते मर गई थी। जैसे ही मैंने वह श्राप दिया, मुझे खेद हुआ, लेकिन मैं उसे वापस नहीं ले सकी। मैं अभी अभी गहरे ध्यान से बाहर निकली थी, जिसमें मैंने गहरे आध्यात्मिक दृश्य प्राप्त किए थे और इसलिए मेरे शब्द बहुत अधिक महत्व रखते थे। लेकिन मुझमें भी दुर्भाग्यवश अहंकार ने वृद्धि की थी, जो अनेकों के पतन का कारण होता है। मुझे यह नहीं समझ में आया कि यह एक परीक्षा थी, केवल राजा के लिए नहीं, बल्कि मेरे लिए भी, और मैं इसमें असफल रही। मैंने अपना आत्मनियंत्रण खो दिया और क्रोध में श्राप दे दिया। अंजलि ने बोलना बंद कर दिया। उसकी आँखें बंद हो गईं और मैं देख सकती थी कि वह उस अनुभव को फिर से जी रही थी। कुछ मिनटों के बाद उन्होंने फिर से बोलना शुरू किया। मैंने अपनी गुरुजी को निराश किया। उन्होंने अपने नेत्र खोलते हुए धीरे से कहा, जिस क्षण मैंने राजा को श्राप दिया, ऋषि मैत्रेयी प्रकट हुई। उन्होंने एक से दूसरे की ओर अपनी दृष्टि घुमाते हुए हम दोनों छात्रों की ओर देखा। मैं उनका दुख अनुभव कर सकती थी, लेकिन साथ ही उनका प्रेम भी। पहले राजा की ओर मुड़कर उन्होंने कहा, क्योंकि तुमने मेरे परामर्श का पालन नहीं किया, अब तुम्हें इसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। मैंने तुम्हें समझाने की कोशिश की थी कि त्यागी की जीवन शैली तुम्हारे लिए नहीं है। तुम अपने अहंकार और गर्व को एक महल में भी उतनी ही अच्छी तरह से नियंत्रित कर सकते हो जितना कि एक पहाड़ी गुफा में, लेकिन तुमने सुना नहीं। फिर मेरी ओर मुड़कर उन्होंने कहा, उन अनुभूतियों के कारण जो तुमने प्राप्त किया है, उसमें तुमने अधिक भूल की है। तुम अहंकार के विनाश के प्रति सचेत नहीं थी। अगर तुम अपने क्रोध को नियंत्रित नहीं कर सकती तो तुम्हारे सारे ज्ञान का क्या उपयोग है? क्या तुमने यह नहीं समझा कि जो श्राप देता है और जिस पर श्राप लगता है, दोनों ही पीड़ित होते हैं? अब जब सब हो चुका है, मैं इसका निर्णय तुम्हारे ऊपर छोड़ती हूँ कि यह कब और कैसे होगा।
लेकिन मैं तब तक तुम दोनों से नहीं मिलूँगी जब तक यह विषय सुलझ नहीं जाता। और यह कहकर वह वहाँ से चली गई। तभी मुझे समझ में आया कि वह राजा से उतना ही प्रेम करती थी जितना वह अपने अन्य छात्रों से करती थी। भविष्य में होने वाली त्रासदी को रोकने के लिए उन्होंने उसे घर लौटने के लिए मनाने की कोशिश की थी, जिसे उन्होंने पहले ही देख लिया था। मुझे यह भी एहसास हुआ कि कार्य कारण के नियम के माध्यम से मेरे श्राप के बिना ही उसका प्रतिफल आ जाता। मेरा हस्तक्षेप आवश्यक नहीं था। कार्मिक प्रतिक्रिया को उसके परिवार के साथ जो हुआ था, उसकी ठीक दोहराव की ज़रूरत नहीं थी। यह विभिन्न प्रकार से सुलझ सकता था। लेकिन मेरा हस्तक्षेप अब यह आवश्यक बना देता था कि राजा अपनी पुत्री के साथ जो हुआ वही अनुभव करे। वह अपनी माँ की मृत्यु का कारण बने। मैं पछतावे में खुद को खो बैठी। अंजलि ठहर गई जब उन्होंने मेरे चेहरे पर पूरी तरह से चौंकने वाले भावना को देखा। मैं यह नहीं समझ पा रही थी कि मैं जो सुन रही थी वह सच है। मैं यह भी नहीं समझ पा रही थी कि दयालु और बुद्धिमान अंजलि द्वारा जारी किया गया एक श्राप ने काशनी को ऐसा संकट झेलने का कारण बना दिया था। यह कैसे संभव हो सकता है? तुम्हें यह विश्वास करने में कठिनाई हो रही है, है ना? उन्होंने हल्की मुस्कान के साथ पूछा। मैंने सिर हिलाया। मुझे जारी रखने दो। याद रखना कि यह सब सीता माँ के जीवन काल के दौरान हुआ था। हमारी प्रिय गुरुजी फिर सीता को ढूँढने चली गई, जो अपने दो पुत्रों को पालने के लिए अब वन में रह रही थी। उन्होंने सीता माँ से मदद मांगी कि वे उनके दो शिष्यों के बीच उत्पन्न हुई स्थिति को सुलझाएँ। सीता माँ संत मैत्रेयी से बहुत प्रेम करती थीं। उनके बीच बहुत आपसी स्नेह था और उन्होंने सहर्षता से सहमति दे दी। राजा कभी अपने राज्य या अपनी पुत्री के पास वापस नहीं लौटा। राजा के छोटे भाई ने उसकी पुत्री को गोद ले लिया, जो फिर राज्य पर शासन करने लगा। लेकिन शिष्य राजा ने प्रतिज्ञा की कि वह सदा के लिए शस्त्रों का उपयोग करने से बचेगा और भविष्य में केवल महिला शरीरों में जन्म लेगा, ताकि जब वह अपने गुरुजी से फिर मिले तो वह उसे वापस नहीं भेज दे। वह एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहा और अपने जीवन के अंत में उसने स्वयं को उस वन के समीप पाया जहाँ सीता माँ रह रही थी।
अपनी बढ़ती उम्र में कई दिनों तक पैदल चलने और भोजन की कमी से कमज़ोर होकर वह वन की धरती पर बेहोश हो गया और इस तरह सीता माँ ने उन्हें पाया। तुरंत ही उन्होंने उस राजा को पहचान लिया जो प्रायः उनके पिता के पास आता था और जिसके लिए ऋषि मैत्रेयी ने उनका हस्तक्षेप मांगा था। वह उसके साथ रही जब तक उसने अपनी अंतिम श्वास नहीं ली और उसे बताया कि वह उसे अनदेखा नहीं करेंगी और श्राप को पूरा होने के लिए उचित समय ढूंढेंगी। उन्होंने देखा कि एक गंधर्व स्त्री जल्दी ही पृथ्वी पर मानव अनुभव के लिए जन्म लेने वाली थी और उन्होंने राजा की आत्मा को उस गंधर्व की पुत्री के रूप में जन्म लेने के लिए भेज दिया, जो क्षत्रिय जगत से बहुत दूर थी, जहाँ वह संगीत और नृत्य की सुंदरता के माध्यम से ठीक होना शुरू कर सकती थी। मित्रों, अंजलि से आगे की कहानी सुनेंगे अगली कड़ी में। आप सबका बहुत बहुत आभार।